स्वागत है जम्मू जन के Udaan IAS Administrative Academy के यूट्यूब चैनल में। Udaan IAS Administrative Academy prelims 2024 को ध्यान में रखते हुए एक टारगेटेड बैच लेके आ रही। सबसे पहले मैं आपसे इस बैच के बारे में बात कर लेता हूं, फिर बात करते हैं कि जो प्रीलिम्स छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के द्वारा जो प्रारंभिक परीक्षा ली जाती है उसका पैटर्न और सिलेबस क्या है, उसके आधार पर हम किस प्रकार की तैयारी और हमारी रणनीति क्या होगी, इस पर मैं विस्तृत रूप से चर्चा करूंगा इस वीडियो में। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं जो हमारे द्वारा टारगेटेड बैच लेके लाई जा रही है आपके लिए, उस पर। तो 16 अक्टूबर शाम का यह बैच है, तीन घंटे की क्लास होगी। 16 अक्टूबर को यह बैच शुरू हो रहा है शाम को साढ़े पांच बजे से साढ़े आठ बजे के बीच इसकी अवधि, तीन घंटे की क्लास है। ये जो बैच लेके हम आ रहे हैं वो हमारा रायपुर का ब्रांच है, सिटी प्लाजा। ये सिटी प्लाजा ब्रांच जो स्थित है वो है अग्रवाल हॉस्पिटल के फ्रंट पे सामने स्थित है, अनुपम गार्डन लोकेशन है। यहां हम एक नया बैच लेके आ रहे हैं पीएससी प्रीलिम्स 2024 को टारगेट करते हुए। तीन घंटे की क्लास है। आप फैसिलिटी जानते हैं उड़ान की, हम ऑफलाइन ऑनलाइन जो कि लाइव भी होता है इस मोड पर लेके आते हैं। जो भी विद्यार्थी हमारे बैचेस को परचेस करते हैं उनको रिकॉर्डेड वीडियो की फैसिलिटी भी हम प्रोवाइड करते आ रहे हैं। तो वही फैसिलिटी है जो हमने परंपरा के अनुसार जो शुरू किया था, जो उसको बना के रखे हैं, वो सब आपको मिलेगा। इसके अतिरिक्त पूरा पाठ्यक्रम को इस अवधि में हम कवर करेंगे। प्रत्येक क्लास का आपको पीडीएफ भी मिलेगा जो क्लास में पढ़ाया जाएगा आपको, और उसका रिकॉर्डेड वीडियो तो मैं बता ही दिया हूं, वो मिलेगा ही मिलेगा। फिर इसमें जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स हैं वो आपको पढ़ाएंगे, जिसमें से रवि सर आपका सी सेट का, जिसमें मैथ्स और रीजनिंग वाला सेक्शन है, वो पढ़ाएंगे। सुधीर सर उसी सी सेट का जो कि हिंदी और छत्तीसगढ़ी भाषा वाला पोर्शन है वो पढ़ाएंगे। छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन मैं पढ़ाऊंगा आपको। जियोग्राफी भारत का रियाज सर आपको पढ़ाएंगे। अनीस सर पूरे साइंस सेक्शन को संभाल रहे हैं। प्रदीप सर आपको पढ़ाएंगे भारत का इतिहास। निखिल सर आपको पढ़ाएंगे भारत का संविधान। वहीं भारत की इकोनॉमी आपको गौरव सर पढ़ाएंगे, और करंट अफेयर से रिलेटेड जितने भी चीजें हैं वो सब आपको पढ़ाएंगे रजा सर। ये फैकल्टीज आपको इस बैच में अवेलेबल होंगे, अलग-अलग सब्जेक्ट एक्सपर्ट और एक्सपीरियंस फैकल्टी हैं, ये आपको इस बैच में दिखने वाला है। अगर मैं फीस स्ट्रक्चर की बात करूं तो फीस स्ट्रक्चर है, अगर आप इस बैच को ऑफलाइन लेते हैं, जिसमें हम ऑनलाइन की भी फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, रिकॉर्डेड वीडियो भी देते हैं, अगर इसको आप परचेस करते हैं और जो क्लास का स्टडी मटेरियल आपको मिलेगा वो मिलेगा नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। वहीं अगर आप इसको ऑनलाइन ज्वाइन करते हैं, कहने का मतलब आप लाइव या फिर रिकॉर्डेड वीडियो घर बैठे देख सकते हैं, तो अगर आप इस बैच को परचेस करते हैं तो विथ स्टडी मटेरियल ये आपको मिलेगा छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। अगर आपको इस बैच को परचेस करना है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं इन दिए गए नंबरों पर। आप व्हाट्सएप भी करके हमसे इस बैच की जानकारी ले सकते हैं। तो 16 अक्टूबर को हम एक बैच लेके आ रहे हैं जो पूर्णतः टारगेटेड है, मतलब हम प्रारंभिक परीक्षा जो छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के द्वारा प्रतिवर्ष आयोजित की जाती है प्रारंभिक परीक्षा, उसकी तैयारी इस बैच में करवाएंगे। 2024 प्रीलिम्स जो कि होना है। परंपरा अनुसार ऐसा रहा है कि राष्ट्रीय विधि दिवस के उपलक्ष्य में, कहने का मतलब 26 नवंबर को, 26 नवंबर को लोक सेवा आयोग के द्वारा अधिसूचना जारी करने की परंपरा रही है, नोटिफिकेशन जारी कर ही देती है लोक सेवा आयोग। ऐसा हम मान रहे हैं कि इस परंपरा का निर्वहन आगे भी किया जाएगा, तो हो सके 26 नवंबर 2024 को आपको पीएससी के लिए 2024 के लिए नोटिफिकेशन मिल जाए कि कब प्रीलिम्स होगा, कब मेंस होगा, ये सब चीज का डिटेल आपको मिल जाए। तो इसी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए ये बैच लेके आ रहे हैं। मैं थोड़ा से अभी का जो सिलेबस है उस पर चर्चा कर लेता हूं। जो सिलेबस है इसका पाठ्यक्रम है, प्रीलिम्स की बात कर रहा हूं ना, क्योंकि हम बैच लेके आ रहे हैं वो प्रीलिम्स का है भाई, मेंस का नहीं, हम प्रीलिम्स का बैच लेके आ रहे हैं। तो प्रीलिम्स की अगर बात किया जाए तो इसमें दो प्रश्न पत्र होता है। प्रश्न पत्र क्रमांक एक जिसमें पूरा सामान्य अध्ययन है, प्रश्न पत्र क्रमांक दो जिसको बोला जाता है सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट, योग्यता परीक्षण बोलते हैं। और ये जो है वो सामान्य अध्ययन का है, जनरल स्टडी का है। एक एक करके थोड़ा सा आपके सामने रख देते हैं क्या होता है ये दोनों चीजें। तो पहले मैं प्रश्न पत्र एक की बात कर रहा हूं जिसमें जीएस को रखा गया, सामान्य अध्ययन के विषय इसमें शामिल है। प्रश्न पत्र क्रमांक एक, सामान्य अध्ययन वाले प्रश्न पत्र में दो भाग है। इसका जो भाग एक है, दो सेक्शन है। सेक्शन नंबर वन है वो भारत का सामान्य अध्ययन है, मतलब हमारे देश का भूगोल, हमारे देश की संवैधानिक व्यवस्था, राज व्यवस्था, हमारे देश की अर्थव्यवस्था, ये सब चीज, देश का इतिहास, ये सब चीज यहाँ सिलेबस में स्थित है। वहीं जो भाग दो है, सेक्शन नंबर टू है, वो हमारे स्टेट के लिए है। इसमें छत्तीसगढ़ का सामान्य अध्ययन का सिलेबस है, छत्तीसगढ़ का भूगोल, छत्तीसगढ़ का इतिहास, छत्तीसगढ़ की संस्कृति, छत्तीसगढ़ का प्रशासनिक संरचना, छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था, ये सब आपको यहाँ मिलेगा। अगर हम प्रश्न पत्र को देखें, पहले प्रश्न पत्र को या पूरे पीएससी की मैं बात करूं तो प्रत्येक प्रश्न पत्र जो है वो सौ प्रश्न का होगा। प्रश्नों की संख्या जो होगी वो होगी सौ, और हर प्रश्न में दो अंक है। कहने का मतलब अंक होंगे प्रश्न पत्र के, प्रत्येक प्रश्न पत्र के दो सौ। अगर हम ऋणात्मक मार्किंग की बात करें तो यहाँ पर ऋणात्मक मार्किंग होता है। ऋणात्मक मार्किंग कितना होता है तो एक तिहाई। कहने का मतलब अगर आपका कोई क्वेश्चन गलत हुआ है तो उस गलत क्वेश्चन के लिए निगेटिव मार्किंग है लगभग, अब मोटा मोटा आप समझ लीजिए point seven, point seven marks इतना कटेगा एक क्वेश्चन गलत होने पर। ठीक, इसके साथ साथ ये जो जीएस का पेपर है वो क्वालिफाइंग है। क्वालिफाइंग इन द सेंस आपको पास करना ही है। इसके साथ साथ मेरिट में भी इसके मार्क्स जुड़ेंगे। अब केवल क्वालिफाइंग बोल रहा हूं तो केवल क्वालिफाई कर दिए, प्रीलिम्स क्वालिफाई हो गया, ऐसा नहीं है। आपको मेरिट में आना पड़ेगा। जितने पोस्ट निकलेंगे नोटिफिकेशन में उसके पंद्रह गुना में आपको शामिल होना पड़ेगा, फिफ्टीन मल्टीपल में। अब क्वालिफाइंग है इसका मतलब क्या है, मतलब इस पेपर को पास करना भी जरूरी है, मिनिमम कितना मार्क्स चाहिए ही चाहिए, उसके साथ फिर मेरिट है। तो अगर आपको प्रीलिम्स क्वालिफाई करना है या इस पेपर को केवल पास बस करना है, पास बोल रहा हूं, मेरिट में आने के लिए जितना आपका स्कोर होगा उतना अच्छा है। पास बस करना है अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, एस टी, एस सी या ओबीसी, अगर इन तीनों वर्ग में से किसी वर्ग से आप आते हैं तो आपको तेईस प्रतिशत मार्क्स इस पेपर में चाहिए ही चाहिए। लेकिन अगर आप तीनों कैटेगरी में नहीं आते, सामान्य है, अनरिजर्व जिसको मैं बोलता हूं, तो आपको तैंतीस परसेंट अंक चाहिए ही चाहिए। अगर इसको आप कंसीडर करें मार्क्स के रूप में तो दो सौ का तेईस परसेंट मतलब छियालीस अंक और दो सौ का तैंतीस परसेंट मतलब छियासठ अंक। जीएस के पेपर में ये अंक लाने के बाद आप प्रीलिम्स क्वालिफाई नहीं कर लेंगे, ये अंक आपका पासिंग है समझ लीजिए। आप जितना ज्यादा अंक लाएंगे आपको मेरिट मिलेगा, मेरिट के हिसाब से ही आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई होगा। तो ये जीएस पेपर के लिए जो व्यवस्था की गई है छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के जो भी नोटिफिकेशन आते हैं उसमें पहला पेपर के दृष्टिकोण से समझ सकते हैं। फिर दूसरे पेपर के लिए बता रहा हूं, जो सेकंड पेपर है लोक सेवा आयोग के राज्य परीक्षा के लिए, उसमें सी सेट बोला जाता है, सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट, योग्यता परीक्षण। इसमें भी सौ प्रश्न मिलेंगे आपको, सौ प्रश्न होगा, प्रश्नों की संख्या सौ होगी। हर प्रश्न में दो अंक है, कहने का मतलब दो सौ अंक का ये प्रश्न पत्र है। यहाँ पर भी निगेटिव मार्किंग है, कहने का मतलब एक तिहाई अंक आपके गलत उत्तर देने पर काट लिया जाएगा, मतलब जितना गलत उत्तर देंगे उसमें पॉइंट सेवन मल्टीपल कर लीजिएगा, उसके हिसाब से कैलकुलेट कर लीजिएगा। लेकिन जो आपका सी सेट है वो कंप्लीट क्वालिफाइंग है, यहाँ आप मेरिट में कोई मार्क्स नहीं जुड़ेगा। मतलब अगर आप कैटेगरी से हैं schedule tribe, schedule caste, OBC, तो आपको 23% मार्क्स लाने हैं। आप लाएंगे मतलब इस पेपर को तो पास करेंगे, साथ ही साथ आप सी सेट को क्वालिफाई कर लिए, ठीक। अगर आप नहीं आते हैं किसी भी वर्ग में, सामान्य है, अनरिजर्व जिसको मैं बोलता हूँ, तो आपको 33%, कहने का मतलब फिर से वही 46 और 66 नंबर। मैं अब कंक्लूड कर रहा हूं, मैं ये बोल रहा हूं कि आपका पहला पेपर ही सर्वे सर्वा है, मतलब प्रीलिम्स निकालने के लिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सेकंड पेपर को आप हलवा समझ के चल देंगे। भैया इसका भी इंपॉर्टेंस बढ़ गया पिछले 3 साल से। उससे पहले पेपर का लेवल कम से कम थोड़ा मैथ्स रीजनिंग इजी हो जाता था, अब थोड़ा से जो स्टैंडर्ड है वो अप हो गया है, तो इसका भी एडवांटेज है, मतलब क्वालिफाई करने भी लोगों को पसीना छूट जाता है। तो पेपर इक्वल ही पढ़ना है, लेकिन दारोमदार पूरा जो है जीएस के पेपर पर। अब मैं बोला जीएस दो पार्ट में बटा हुआ है, एक पार्ट है वो है भारत के जीएस से संबंधित, दूसरा छत्तीसगढ़। 100 क्वेश्चन है पूरा, जिसमें से 50 क्वेश्चन इंडियन जीएस से आएगा और 50 क्वेश्चन जो है वो स्टेट जीएस से आएगा। अब इंडिया के जीएस में हम क्या पढ़ते हैं, तो भारत का भूगोल पढ़ते हैं, भारत का इतिहास पढ़ते हैं, हिस्ट्री, भारत की अर्थव्यवस्था पढ़ी जाती है, अर्थव्यवस्था, फिर भारत की राज व्यवस्था एवं संविधान पर चर्चा होता है, कैसे हमारे देश की व्यवस्था चल रही है भारतीय संविधान के अनुसार। इसके अलावा है सामान्य विज्ञान सिलेबस में, general science, physics, chemistry, biology, पर्यावरण। फिर इसके अतिरिक्त करंट अफेयर है, समसामयिकी, ये सबसे 50 क्वेश्चन आने हैं। छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन की बात किया जाए तो इसमें छत्तीसगढ़ का भूगोल पढ़ा जाता है, छत्तीसगढ़ का इतिहास आप पढ़ेंगे, छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था पर चर्चा होगी, छत्तीसगढ़ की संस्कृति पर चर्चा होगी, छत्तीसगढ़ का प्रशासनिक तंत्र पर चर्चा होगी, राज व्यवस्था, संविधान में जो छत्तीसगढ़ या किसी भी राज्य के लिए प्रावधान किए गए हैं वो, ये सबसे 50 क्वेश्चन आने हैं। और इस पेपर से ही आपका मेरिट डिसाइड होता है। यहाँ से पास तो करना ही है, साथ में मेरिट में भी आना आपको है। तो इसी सबको ध्यान में रखते हुए हम एक टारगेटेड बैच लेके आ रहे हैं 16 अक्टूबर को, 16 अक्टूबर 2024, जहां ये क्लास ऑफलाइन होगी। उसका एड्रेस है city plaza branch, Anupam garden के सामने, जो अग्रवाल हॉस्पिटल है वहां पर हमारा इंस्टीट्यूट है, वहां ऑफलाइन क्लासेस चलेंगी। अगर जिनको भी ऑनलाइन जुड़ना है वो कहीं से भी जुड़ सकते हैं, हमारे एप्लीकेशन के माध्यम से क्लासेस हम संचालित करेंगे। आपको एप्लीकेशन download करना है या इस बैच से जुड़ना है तो इन नंबरों पर आप हमको संपर्क कर सकते हैं।
फिर से आपको बता दूं कि यह जो मिनिमम फीस पर लाया जा रहा है, एकदम टारगेटेड बैच है, फोकस्ड बैच है। 2024 प्रीलिम्स की तैयारी इसमें हम संपूर्ण रूप से कराएंगे, पूरा सिलेबस का कवरेज होगा। ये जो एडमिशन लेना चाहते हैं, रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुका है, लाइव ऑनलाइन क्लासेस है, रिकॉर्डेड वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा और आपको मेन फैसिलिटी है वो है सब्जेक्ट एक्सपर्ट आपको मिलेंगे इस बैच में। तो यह हमारा एक बैच है जिसमें आप प्रीलिम्स की तैयारी करने के लिए हमसे जुड़ सकते हैं। मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।